Hi guys, this is PRABHAT SOLUTION. ये जो क्वेश्चन सीरीज चल रहा है ये किनको किनको हेल्प किया जाएगा पूरी तरीके से प्री बीएड प्री डीएलएड वाले हैं, बिल्कुल भी मत छोड़ना। सामान्य विज्ञान आपका यहाँ पे पोर्शन है, ठीक है। प्री एमसीए का भी जो यहाँ पे तैयारी करें उनके साइंटिफिक पोर्शन में यहाँ पे है। प्री पॉलिटेक्निक टेस्ट वालों के लिए तो आपका ये रामबाण है पूरा वीडियो यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें प्री इंजीनियरिंग टेस्ट वाले यानी पीटी वालों के लिए, इनके लिए यहाँ पे 100 नंबर का आपका क्वेश्चन यहीं से आपको उठता है, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री मिला करके। PPHT का बहुत बड़ा भारी यहाँ पे सिलेबस है। बीएससी नर्सिंग में भी आप यहाँ पे जब प्री का आप तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका सिलेबस काफ़ी ज़्यादा है, तो वहाँ से भी आपका ये मैच है आपका। और प्री एग्रीकल्चर टेस्ट वाले जो यहाँ पे दे रहे हैं आपका साइंस ग्रुप में आपका मैथमेटिक्स और आपका बायोलॉजी वाले, इसमें आपका फिजिक्स केमिस्ट्री काफ़ी हद तक पूछा गया है, ठीक है। तो इन सभी के लिए यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम यहाँ पे क्वेश्चन को देखें उससे पहले मैं आपको बेसिक कुछ कॉन्सेप्ट आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि फोर्स होता क्या है, बल क्या होता है, ठीक है। बल एक ऐसा बाहरी कारक है, बाहरी मतलब क्या, बाहर से लगने वाला एक ऐसा कारण है, ठीक है, जो वस्तु अगर कोई अगर वस्तु अगर चल रहा है तो उसको रोक देगा, अगर कोई वस्तु रुका है तो उसको चला देगा, केवल सिंपल आपका यही है, ठीक है। इसके बाद इसमें क्या क्वेश्चन बन सकता है, तो भैया एक स्केलर क्वांटिटी नहीं है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी मतलब सदिश राशि है, ठीक है। इसका एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है, एसआई यूनिट में तो न्यूटन होता है, ठीक है। और न्यूटन को अगर आप डिस्क्राइब करोगे तो आपका केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। और इसका जो आपका डायमेंशन फार्मूला होता है यानी वीमी सूत्र M L T minus two होता है, ठीक है। फोर्स आपका दो प्रकार का होता है, एक आपका बैलेंस्ड फोर्स होता है, एक आपका अनबैलेंस्ड फोर्स होता है। बैलेंस क्या होता है कि जितने भी फोर्स आपका लग रहे हो, मान लो आपको कोई राइट से आपके हाथ में कोई खींच रहा है और कोई आपको लेफ्ट हाथ से आपको खींच रहा है, अगर दोनों आपको खींच रहे हैं, दोनों का फोर्स अगर राइट वाले का लेफ्ट वाले का बराबर है तो आपका बैलेंस फोर्स है, ठीक है। लेकिन अगर एक व्यक्ति अगर आपको ज़्यादा खींच रहा है और एक व्यक्ति आपको कम खींच रहा है तो आप एक तरफ, जो व्यक्ति ज़्यादा खींच रहा है उसकी तरफ आप झुक जाओगे, तो ये आपका अनबैलेंस फोर्स है, ठीक है। एक्चुअल में फोर्स करता क्या है, तो वस्तु की गति को बदल देता है, जो भी ऑब्जेक्ट रहेगा उसका मोशन को चेंज कर देगा, ठीक है। जो भी ऑब्जेक्ट है उसका डायरेक्शन को चेंज कर देगा या फिर उसके साइज को, उसके शेप को चेंज कर सकता है कौन, फोर्स यानी बल, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे एक फार्मूला आपको दिया है आर यानी आपका क्या, दो बल अगर किसी ऑब्जेक्ट में लग रहे हैं, अगर वो आपका दोनों बल लगने के समय में आपका क्या हो जाए, किसी डायरेक्शन में आपका एंगल हो जाए, ठीक है, ऊपर से कोई, नीचे से कोई, दाएँ से कोई, बाएँ से इंक्लाइंड वगैरह कोई अगर यहाँ पे फोर्स लग जाता है, उस केस में क्या होता है, दो फोर्स अलग अलग डायरेक्शन में होते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पे एक फोर्स ऐसा लग गया, एक फोर्स यहाँ पे ऐसे लग गया, ठीक है। अब इन दोनों का एक रिजल्टेंट जाएगा, रिजल्टेंट मतलब क्या, ये दोनों का सम यहाँ पे जाएगा, इसी को निकालने के लिए ये फॉर्मूला यहाँ पे यूज किया जाता है, ठीक है। फॉर्मूला में आपको दिखाया गया है आर यानी कि आपका रिजल्टेंट, जिसको आप हिंदी में परिणामी बोलते हो, ये दोनों बल का परिणामी होता है, ये इक्वल टू आपका होगा अंडर रूट में P square plus Q square two P Q cos theta, ठीक है। थीटा कहाँ का आएगा भैया, तो थीटा आपका यहाँ पे जो एंगल बन रहा है, फोर्स आपका एक और फोर्स आपका दो के बीच का जो एंगल है वही आपका थीटा है, ठीक है। उसको कॉस में आपको लेना होगा, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें, अगर यहाँ पे थीटा अगर आपका दिशा आपका अगर दे दिया है, उसके बाद आपका एक और फार्मूला आपका टेन थीटा के फॉर्म में यहाँ पे दिया है, जब आपको क्या है दिशा दिया हो, थीटा आपको ज्ञात करना हो, ठीक है, तो यहाँ पे आप टेन थीटा के थ्रू आप यहाँ पे निकाल सकते हो, ठीक है।
अब आप न्यूटन की गति का नियम आपने सुना होगा, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, ठीक है, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, तो इन सब के बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। न्यूटन ने जो पहला नियम दिया था, ठीक है, इन्होंने क्या बताया था भैया पहला नियम में कि कोई वस्तु या कोई ऑब्जेक्ट अगर वो स्टेबल है, कोई रुका हुआ है विराम की अवस्था में, तो भैया वो रुका रहेगा, ठीक है। और अगर कोई वस्तु चल रहा है तो वो भी आपका चलते रहेगा। कब तक चलता रहेगा? जब तक उस पर कोई बाहरी बल ना आ जाए, ठीक है। जब तक आप उस पर, मान लो कोई गाड़ी अगर चल रहा है स्पीड में तो तब तक चलते रहेगा जब तक आप उस पर ब्रेक अप्लाई ना कर दो, ब्रेक ना लगाओ, ठीक है। ब्रेक लगाने एक प्रकार का ये बाहरी बल है और इसी नियम को अपन क्या बोलते हैं, जड़त्व का नियम। जड़त्व क्यों? क्योंकि आपका पहला वस्तु आपका रुका है उसको चलने लगा दिया, दूसरा वस्तु आपका क्या है वो चल रहा है उसको आपने रोक दिया, ठीक है। यानी इसकी स्थिति को भी आपने चेंज कर दिया। पहला स्थिति रुका था तो दूसरा स्थिति में वो चलना प्रारंभ किया, दूसरा वस्तु चल रहा था तो उसका स्थिति को आपने चेंज किया और उसको आपने रोकवा दिया, ठीक है। तो ये जो स्थिति को चेंज करना है इसी को आपको इनेशिया या फिर जड़त्व तो कहा जाता है। तो इसीलिए न्यूटन का जो फर्स्ट लॉ है आपका वो इनिशिया का लॉ भी है, यानी कि जड़त्व का भी नियम है। इसमें कुछ एग्जाम्पल भी आपका है। जड़त्व भी दो प्रकार का यहाँ पे बताया गया है, लेकिन बेसिकली आपका तीन प्रकार का है। एक आपका विराम का जड़त्व, किसी चीज़ को आप रोके हो, ठीक है, फिर चलना प्रारंभ करता है। उसके बाद आपका गति का जड़त्व, कोई अगर चल रहा है तो रुकवा दोगे, ठीक है। उसके बाद दिशा, आप उसका डायरेक्शन ही चेंज कर दो, अगर कोई आगे से आ रहा है तो भैया वो पीछे तरफ से जाना चालू कर देगा, ठीक है। अब इन सब का एग्जाम्पल आपको कहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, तो भैया यहाँ पे डेली लाइफ में कहाँ पे आपको इनेशिया का यानी कि जड़त्व का आपको एग्जाम्पल मिलेगा। कभी आप सफ़र करना बस में, बस में आप बैठना, बस अचानक चलने लगता है, रुका हुआ है चलने लगता है, जैसे वो चलता है आप पीछे की ओर थोड़ा सा गिरने की ओर आप आ जाते हो, गिरने टाइप का आप लग जाते हो, ठीक है। ये यहाँ पे आपका इसका उदाहरण है। दूसरा आपका क्या है, कोई खिलाड़ी ऊंचा कूदता है तो उससे पहले बहुत तेज यहाँ पे क्या करता है, वो दौड़ता है, तब वहाँ पे दौड़ने के बाद वो हाई जंप लेता है, ठीक है। सेकेंड वन यहाँ पे क्या है, अगर आप कंबल को डंडे से पीटते हो तो आपका कंबल में जो भी धूल कण है, डस्ट है, वो आपका निकल जाता है। फिर तो आपका क्या है, बस के अचानक रुकने से यात्री आगे की ओर गिरने जाते हैं, ठीक है, यानी गिर जाते हैं। कहने का मतलब क्या है, अगर आपको कहीं पे अचानक कोई बोल देता है भैया यहाँ पे रोक दो, अब वो ब्रेक मारा तो जो आदमी है वो आगे की थोड़ा सा धक्का उसको लग जाता है, ठीक है। तो ये सब इनिशिया का आपका क्या है एग्जाम्पल है। आते हैं सेकेंड लॉ, दूसरा नियम क्या है, तो एफ बराबर एम है, सबको पता है, ठीक है। एफ आपका क्या है, फोर्स है, एम आपका क्या है, मास है यानी द्रव्यमान, और ए आपका क्या है, एक्सेलरेशन मतलब आपका त्वरण है, ठीक है। तीसरे नियम की अगर हम बात करें तो आपको पता है प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, मतलब आपका एक्शन के अपोजिट, ठीक है, और मैग्नीट्यूड में सेम रहेगा आपका क्या, रिएक्शन, ठीक है। इसके कुछ एग्जाम्पल भी दिए हैं, जैसे बंदूक से अगर आप कोई गोली चलाते हैं तो बंदूकधारी को पीछे की ओर थोड़ा झटका लगता है, ठीक है, क्योंकि बंदूक आगे जाता है, यानी उसकी गोली जो निकलती है बंदूक से वो आपकी आगे जाती है, ठीक है। जब व्यक्ति नाव को क्या करता है, किनारे पर लगाता है, तो वो क्या करता है, कूद जाता है, और कूदता है तो नाव को पीछे की तरफ आप ढकेलते हैं तब वो आदमी क्या करता है, किनारे में कूद पाता है। ये भी आपका उदाहरण है, ठीक है। और यहाँ पे पानी में जब आप तैरते हैं तो यहाँ पे भी आपका उदाहरण दिया हुआ है, ठीक है। एक आपका टॉपिक है लीनियर मोमेंटम, जिसको आप रैखिक संवेग बोलते हैं। इसका फॉर्मूला आप यहाँ पे देखना, P बराबर आपका क्या है, m into we, ठीक है। P आपका संवेग है यानी मोमेंटम है, m आपका क्या है, मास है जिसको द्रव्यमान बोलते हैं, V आपका क्या है, वेग है, वेलोसिटी है, ठीक है। मोमेंटम आपका होता है क्या, एक सदिश राशि है, इसका जो मात्रक है यानी जो यूनिट है किलोग्राम मीटर पर सेकेंड आपका है, यहाँ पे आपका दिया हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आपका law of conservation of linear momentum, एक संरक्षण का नियम आपका ये है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, पूरे नियम को आपको नहीं समझना है, आपका बस ये समझ लो कि किसी भी निकाय, निकाय मतलब एक सिस्टम होता है, एक ऑब्जेक्ट होता है, कोई भी चीज़ एक हो सकता है जो पूरे में अपना अरेंज हो, उस पर जो भी बल लगता है, मान लो कोई वस्तु आपके पास एक पुट्ठा ही है, ठीक है, पुट्ठा का बॉक्स है, तो वो आपका एक निकाय हो जाएगा, वो एक सिस्टम हो जाएगा। तो उस पर आप पांचों छहों डायरेक्शन से आप फोर्स लगा दो, अगर वो पूरा आपका शून्य होता है तो उसका जो आपका कुल रैखिक संवेग है यानी कुल आपका जो लीनियर मोमेंटम है वो आपका क्या रहेगा, संरक्षित रहेगा, हमेशा स्टेबल रहेगा, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे फार्मूला भी दिया है, M one U one plus M two U two equal to आपका M one V one plus M two V two, ठीक है। ये फार्मूला में आप यहाँ पे देख सकते हो, we one आपका, we to आपका टकराने के बाद का वेग है और यू और you to आपका क्या है, आपका टकराने से पहले का है। एम वन एम टू क्या है, ये द्रव्यमान है, मास है, ठीक है। इसके बाद आपका आवेग आता है जिसको आप इम्पल्स बोलते हैं, ये भी आपका क्या होता है, आवेग एक प्रकार का होता है, बल इंटू आपका समय अंतराल, ठीक है। कितने समय तक किसी भी वस्तु में आप बल लगाए रहते हो, ठीक है, तो वो आपका जो कहलाता है उसी को आप इम्पल्स बोलते हैं, आवेग कहते हो, ठीक है। एक और यहाँ पे संवेग में अगर कोई परिवर्तन करता है, मोमेंटम में अगर कोई परिवर्तन करता है तो उसी को हम इम्पल्स कहते हैं या फिर आवेग कहते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। एक मोटर जिसका द्रव्यमान 50 किलोग्राम है, ठीक है, 15 मीटर पर सेकेंड से वो क्या है, वेग से वो चल रहा है, ठीक है। वो मोटर ब्रेक लगने के बाद 10 सेकंड के पश्चात उसका जो वेग है 5 मीटर पर सेकंड हो जाता है, ब्रेक द्वारा लगाया गया बल। कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे आप इंग्लिश में भी समझ लो, ठीक है। इंग्लिश में मैंने आपके लिए लिख दिया है पूरा जो आपने यहाँ पे मांगा हुआ था कि सर इसको इंग्लिश में भी उपलब्ध कराया जाए। यहाँ पे जो इंग्लिश वाले हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं, उनके लिए भी इंग्लिश में हमने यहाँ पे क्वेश्चन को प्रोवाइड करा दिया है, ठीक है, कि आपका एक मोटर का मास आपका क्या है फिफ्टी के जी है, वो मूविंग है आपका, उसकी वेलोसिटी फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड है। आफ्टर टेन सेकेंड क्या होता है भी आप ब्रेक अप्लाई करते हो और उसके बाद आपका ब्रेक अप्लाई होने के बाद उसकी जो वेलोसिटी होती है वो आपका फाइव मीटर पर सेकेंड हो जाता है। तो भैया कितना आपका फोर्स लगा, ब्रेक लगाने में कितना बल लगा है, कितना फोर्स लगा है, प्लस लगा है, माइनस लगा है, तो ऑप्शन ये सारे दिए हैं। इसी पर हम आपको चर्चा करा के बताते हैं कैसे आपको यहाँ पे निकालना है, ठीक है। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है एफ। एफ मतलब क्या, फोर्स, ठीक है। हमारे पास क्या है, मास दिया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक पता है एसिलरेशन का फार्मूला जो कि आपका फोर्स के फोर्स के फार्मूले में फिट बैठता है। फोर्स का फार्मूला जो आपका न्यूटन का सेकेंड लॉ है वहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक चीज़ और समझो, एम तो आपका सेम रहेगा, हम ए को क्या लिख सकते हैं, ए आपका होता क्या है, वेलोसिटी में change, change of rate of velocity, मतलब वेग में परिवर्तन की दर को ही हम एक्सेलरेशन यानी त्वरण बोलते हैं, मतलब v2 two minus we one. और जितना टाइम यहाँ पे v2 we one को यहाँ पे चेंज होने में लग जाए, तो हमारे यहाँ पे समय लगेगा इसको चेंज होने में, यानी we one आपका we to बनेगा, वो यहाँ पे टाइम आपको डिवाइड करना है। आपका फिफ्टी दिया है, फिफ्टी के जी है, we to आपका पाँच मीटर पर सेकेंड है और we one आपका फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड है। फॉर्मूला आपका बनता है फिफ्टी इंटू आपका फाइव माइनस फिफ्टीन यानी V two minus V one हो गया, अपॉन में डेल्टा टी का मान आपका कितना है, टेन है।
जब आप इसको सॉल्व करोगे तो माइनस का आपका 50 न्यूटन आएगा। यही आपका यहाँ पे क्या है आंसर है, ठीक है, कि ब्रेक द्वारा लगाया गया बल, ब्रेक अप्लाई होगा तो वहाँ पे कितना यहाँ पे फोर्स लग जाएगा, तो यहाँ पे माइनस फिफ्टी न्यूटन का आपका लगेगा। माइनस मतलब क्या, माइनस मतलब क्या हुआ, आपका डायरेक्शन अपोजिट रहेगा, ठीक है, जो आपका ऊपर था वो आपका नीचे लगेगा, बस आपका माइनस के यहाँ पे केवल इतना ही रोल है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एक मोटर कार है जिसका आपका 10 मीटर पर सेकेंड का स्पीड है, ठीक है, इस स्पीड से इस चाल से ये चल रही है, ठीक है। कार का द्रव्यमान है, मतलब कार का वजन बताया है 2500 किलोग्राम यानी 2500 केजी है। 25 मीटर की दूरी पर रोकने के लिए कार पर जो ब्रेक लगेगा वो कितना लगाया जाएगा, कितना फोर्स का लगेगा, ठीक है। मतलब आपको इस स्पीड से इतने वजन कार को आपको 25 मीटर तक लेके जाना है और वहाँ पे आपको क्या करना है, ब्रेक अप्लाई करना है जिससे आपका कार आपका रुक जाए, ठीक है। तो वो ब्रेक कितना पावरफुल होगा, कितने फोर्स का होगा, वो आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो आइए इसको कैलकुलेट करते हैं। इसके लिए हमें फार्मूला यूज करना पड़ेगा। मोशन आपका गति का तीसरा नियम का यहाँ पे जो दिया है आपको formula, v square equal to U square plus two A S, ठीक है। V आपका क्या है, फाइनल, फाइनल मतलब क्या, गाड़ी ब्रेक मारने के बाद रुक गया तो v आपका जीरो हो गया, ठीक है। फिर आपका u क्या है, इनिशियल, शुरुआत में गाड़ी कितना स्पीड था, तो कितना स्पीड था भैया, तो 10 के स्पीड में था, ठीक है। एसिलरेशन, एसिलरेशन आपको कैलकुलेट करना है जिसको आप हिंदी में त्वरण बोलते हो। और एस, एस आपका क्या हो गया, दूरी, दूरी कितना दूरी चला भैया, तो 25 मीटर आपको चला करके आपको ब्रेक मारना है, ठीक है। तो इस पूरे फॉर्मूले में यहाँ पे हम वैल्यू रखते हैं और यहाँ से आपका ए का मान हम कैलकुलेट करेंगे, तो ये आप यहाँ पे कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको क्या है, ए जब आप कैलकुलेट करेंगे तो माइनस का दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आपका आ जाएगा त्वरण, जिसको आप एसिलरेशन बोलते हैं, ठीक है। अब आप फोर्स का फार्मूला जानते हैं, एफ बराबर होता है एम इंटू ए, ठीक है। ए आपका निकल गया माइनस का टू और आपको एम आपको निकालना है, तो एम आपको दिया है गाड़ी का वजन, तो 2500 किलोग्राम आपका है। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका माइनस का कितना हो जाएगा, 5000 न्यूटन, क्लियर है। लेकिन आपका फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है तो इसलिए आपको माइनस को शो नहीं करना है, आपको जो बल होगा आपका मंदन बल कहलाएगा, ठीक है। इसलिए आपका यहाँ पे माइनस हटाया गया है कि फोर्स का डायरेक्शन यहाँ पे अलग हो गया है, ठीक है। ये प्लस माइनस आपका डायरेक्शन को डिनोट करता है कि भैया ये इस डायरेक्शन से लग रहा है या इस डायरेक्शन से लग रहा है, ठीक है। तो जिस डायरेक्शन में आपका टायर मूव कर रहा था उसके अपोजिट डायरेक्शन में उसमें फोर्स लगा है, इसलिए ये माइनस को आप यहाँ पे हटाएंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, 40 केजी का एक विस्फोटक है और 12 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से ये जा रहा है, ठीक है। इसका क्या होता है, इसमें टक्कर होता है और टक्कर होने के बाद ये जो 40 केजी का जो विस्फोटक है ये दो भाग में टूट जाता है। पहला भाग आपका 28 केजी का होता है, दूसरा भाग आपका 12 किलो का हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे बोलता है आगे, यदि टक्कर के बाद यानी टक्कर के पश्चात बड़े टुकड़े का वेग शून्य हो जाए, यानी ये जो 28 केजी है इसका वेग यानी वेलोसिटी जीरो हो जाए, तो छोटे टुकड़े का वेग हमें कैलकुलेट करना है, ये यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। इंग्लिश के जो यहाँ पे छात्र हैं हमारे भाई लोग हैं, वो यहाँ पे सुधार लीजिएगा। यहाँ पे जो आपका एक्सप्लोजिव ऑफ 7.40 लिखा है, ये आपका 7 पॉइंट नहीं होगा, ये आपका केवल 40 केजी होगा, ठीक है। यहाँ पे आप इसको करेक्शन कर लीजिएगा। तो आइए इसको सॉल्व कैसे करना है वो हम आपको बताते हैं।
तो यहाँ पे आपका संवेग संरक्षण का नियम यहाँ पे अप्लाई होगा, ठीक है। यहाँ पे law of conservation of momentum का आपका लॉ यहाँ पे अप्लाई होगा, ठीक है। रूल को अप्लाई करेंगे। इसमें होता क्या है, एम इंटू we होता है equal to M one into V one आपका plus M two into V two plus आप M three into V three करते जाएंगे और ये आप अनंत तक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें केवल दो ऑब्जेक्ट का ज़रूरत है, तो हम यहाँ पे दो ही का किए हैं। तो m आपका हो जाएगा 40 केजी जो आपका विस्फोटक है, ठीक है, एक्सप्लोजिव है, ठीक है। फिर v उसका जो वेलोसिटी आपको दी है 12 का स्पीड आपका है, ठीक है। M1 क्या हो जाएगा भैया, तो M1 आपका 28 केजी टूटने के बाद यहाँ पे टकराने के बाद हो गया, ठीक है। इसके लिए V1 आपका क्या होगा, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, क्योंकि बताया है कि जो आपका बड़ी संख्या है, जो बड़ी आपकी वैल्यू है, उसकी आपकी वेलोसिटी जीरो हो जाती है। अगर हम बात करें M2 का, तो वो आपका 12 केजी है और उसी के लिए हमको V2 ज्ञात करना है, मतलब वेलोसिटी ज्ञात करना है, वेग ज्ञात करना है इसके लिए, ठीक है। तो ये फार्मूला में हम पूरे यहाँ पे वैल्यू को पुट कर देते हैं। जैसे जैसे आपका क्या है, m आपका 40 हो गया, v आपका 12 हो गया, m1 आपका 28 हो गया, v1 आपका 0 हो गया जो क्वेश्चन में दिया है, m2 आपका 12 हो गया और v2 आपको निकालना है, वो आपको कैलकुलेट करना है। तो ये जब आप इसको सॉल्व करेंगे, 40 इंटू बारह को आपको मल्टीप्लाई कर लेना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे 28 इंटू जीरो का मल्टीप्लाई होगा तो वो जीरो हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा 12 और आपका we to, ठीक है। 12 यहाँ पे क्या कर रहा है, we to के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है, ये बराबर के इधर आएगा तो क्या करेगा, डिवाइड करेगा। ये आप डिवाइड करेगा तो ये कट जाएगा और यहाँ पे आपका केवल we to की वैल्यू 40 बचेगी, जो कि यही हमारा आंसर है। अगला क्वेश्चन है, एक पिंड यानी ऑब्जेक्ट का जो संवेग है वो एक मिनट में 200 केजी मीटर पर सेकेंड से बढ़ करके आपका 800 केजी मीटर पर सेकेंड हो जाता है, ठीक है। तो इस पर जो आपका आरोपित बल है, जो यहाँ पे फोर्स यहाँ पे एक्सर्ट हो रहा है, जो लग रहा है, वो कितना है, वो हमें यहाँ पे पता करना है, ठीक है। कहने का मतलब क्या है, कोई एक बॉडी है, ठीक है, ये बॉडी पर आपका क्या है, कितना फोर्स लग रहा है कि आपका 200 से आपका डायरेक्ट कितना हो गया, 800 आपका ये बन गया है, क्लियर है। तो यही हमें निकालना है। तो मोमेंट के फॉर्म में दिया है, तो मोमेंट का आपका होता क्या है फार्मूला, फोर्स आपको निकालना है, तो जो आपका मोमेंट में जो आपका rate of change of moment होता है, मतलब संवेग में जो परिवर्तन होगा वही यहाँ पे आपको देना है, ठीक है। तो P two minus P one हो जाता है और बटे में आपका समय, समय आपको सेकंड में लेना है, चूँकि आपको एक मिनट दिया है तो एक मिनट को आपको 60 सेकंड से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। P2 का मान आपका 800 हो गया जो कि बाद में चेंज हुआ, और आपका P1 का मान शुरुआत का हो गया जो कि आपका 200 है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो 10 न्यूटन का यहाँ पे फोर्स आपका आ जाएगा, ठीक है, और यही आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, ढाई के जी का, टू पॉइंट फाइव के जी का द्रव्यमान का एक कोई वस्तु है, पिंड है, ऑब्जेक्ट है, बॉडी है, कुछ भी है, इसका एक्सीलरेशन मतलब त्वरण जो कि एफ है और उसकी वैल्यू दिया है उन्नीस दशमलव आठ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, nineteen point eight metre per second square है। ये वर्टिकल ऊपर से नीचे गिरता है, मतलब वर्टिकल मतलब क्या, ऊर्ध्वाधर, ऊपर की तरफ से वो नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ गिर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एयर रेसिस्टेंस बोला है जीरो है, वायु का जो प्रतिरोध है, एयर का जो रेसिस्टेंट है वो आपका जीरो मानना है, नगण्य मानना है, ठीक है।
तो उस केस में बोलता है जो गुरुत्व बल है ये साथ साथ कितना होगा ये हमें यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो देखिए बॉडी का जो एक्सेलरेशन है, जिसको बॉडी का त्वरण बोलते हैं, वो जो आपका एफ है वो जी प्लस ए के बराबर होगा। क्लियर है। अब यहाँ से हमें ए निकालना है, ठीक है। 19.8, जी का मान हम जानते हैं 9.8 और यहाँ पे प्लस आपका ए हो गया। क्लियर है। अब ये यहाँ पे प्लस हो रहा है, इधर आके क्या करेगा, माइनस करेगा, तब यहाँ पे ए का मान आपका क्या होगा, 19.8 में से अगर 9.8 निकालोगे तो आपका 10 बचेगा, जो यहाँ पे आपका बचा है, ठीक है। अब आपको फोर्स निकालना है, तो फोर्स हम जानते हैं F बराबर होता है m into ए, ठीक है। M हमें दिया है क्वेश्चन में 2.5, ठीक है, और a हम कैलकुलेट किए हैं 10, तो आपका सॉल्व, तो जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो 25 न्यूटन आपका आ जाएगा, यही आपका आंसर होगा, यही आपका गुरुत्व बल होगा। इससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, जैसा आपने डिमांड किया था कॉल करने के लिए, यहाँ पे फैसिलिटी अवेलेबल करा दी गया है। रोज़ आप हमें कॉल कर सकते हैं, रेट भी हमने जैसा आपने कहा था सेम वही आपका रखा गया है। दो तरीके से आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर आप यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं कि सर कॉल पर बात करना है। आप यहाँ पे दस रुपये पर कॉल का यहाँ पे आप पे करेंगे और आपको सामने से कॉल आएगा। पाँच से दस मिनट के बीच में आपका जो भी डाउट आता है, जो भी क्वेरीज आता है, आप यहाँ पे सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। सामने से आपको कॉल आएगा। अगर आप इससे नहीं करना चाहते हैं तो आप कॉल मी फोर ऐप से भी आप हमें कॉल कर सकते हैं। आपको केवल सर्च करना पड़ेगा Prabhat solution at the rate C M four करके।